हेलो, इस वीडियो में हम सीखेंगे रिव्यू टैब के अंदर Check Accessibility के बारे में, Smart Lookup के बारे में और Translate के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम सीखेंगे Check Accessibility. तो Check Accessibility इसका काम क्या होता है? Check Accessibility जो होती है ये कंप्यूटर में अपने हिसाब से गलतियों को बताती है। अगर उनको अगर हम सही करना चाहें तो सही कर भी सकते हैं। अगर हम चाहते हैं कि जो जैसा हमने यहाँ पे लिखा हुआ है वैसा ही रहे, ये सही ना हो, तो हम वैसा भी इसको रख सकते हैं। तो पहले हम यहाँ पे Check Accessibility इसको चेक करते हैं कि कहाँ कहाँ पे एरर्स है। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा वार्निंग, ये मर्ज सेल वन। तो यहाँ पे मर्ज सेल वन यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा ए वन से लेके सी वन, ये एक कॉलम है और यहाँ पे वन रो है। ए वन से लेके सी वन, सी कॉलम और वन रो। तो यहाँ पे ये ए वन से लेके सी वन मर्ज किया हुआ है, इसको हम अनमर्ज कर सकते हैं। ये देखो मोर बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा अनमर्ज, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये यहाँ पे अनमर्ज हो गया। तो इस प्रकार हम इस एरर को सही कर सकते हैं। ये देखो सही होने के बाद यहाँ से ये चला गया। इसके बाद सेकंड यहाँ पे हमें वार्निंग दे रहा है कि डिफ़ॉल्ट शीट नेम, यहाँ पे ये जो शीट नेम दिए गए हैं यहाँ भी एरर शो कर रहा है कि यहाँ पे एरर है। तो अगर हम यही रखना चाहते हैं इसको भी रख सकते हैं, या यहाँ पे इसको सही करना है एरर्स को, तो यहाँ पे हम डिफ़ॉल्ट शीट नेम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे शीट वन शीट टू दो शीटें हैं हमारे पास। ये देखो वर्कबुक में दो शीटें हैं, शीट वन शीट टू। तो यहाँ पे हम जाएंगे Accessibility में और शीट वन पे क्लिक करेंगे। वन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोर बटन पे जाएंगे, इसके बाद इसको रीनेम करेंगे। ये देखो रीनेम यहाँ पे क्लिक किया और रीनेम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये देखो शीट वन, यहाँ पे हम नेम देंगे जैसे ए, ए नेम दिया। ए नेम देने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया है, ए नेम यहाँ पे आ गया। यहाँ ये जो एरर थी ये चली गई। अब ये बता रहा है कि शीट सेकंड में एरर है, यहाँ पे वार्निंग शो कर रहा है, तो यहाँ भी हम इसको रीनेम करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको रीनेम किया और इसको नेम हमने दिया बी, ये बी दिया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ से भी एरर चली गई। इसके बाद एक ही वार्निंग यहाँ पे रही, वो है hard to read text contrast. यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे दो एरर बता रहा है। एक देखो ये ए टू से लेके सी टू, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ए, ए क्या है, ये कॉलम है, ये टू क्या है, रो है। तो यहाँ पे ए टू से लेके सी टू, ये देखो सी टू, ये जो है Hard to read text contrast, तो इसको हम सही करेंगे। ये देखो यहाँ पे, यहाँ से ही सही हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक किया मोर बटन पे और इसके बाद यहाँ पे फ़ॉन्ट कलर हम चेंज कर देंगे। ये देखो फ़ॉन्ट कलर हमने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो इसने अपने हिसाब से यहाँ पे फ़ॉन्ट कलर यहाँ पे ला के दे दिया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद ये अगला बता रहा है कि यहाँ भी एरर है ए वन से लेके डी वन, यहाँ पे ये बी शीट में है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ भी हम ये फ़ॉन्ट कलर या फिल कलर चेंज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे फ़ॉन्ट कलर चेंज करेंगे, जैसे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फ़ॉन्ट कलर यहाँ पे चेंज हो गया। तो Check Accessibility के द्वारा यहाँ पे सभी एरर सही हो गई। अगर हम इनको सही करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो जैसे हमने यहाँ पे फॉर्मेट बनाया हुआ है वैसे भी इसको रख सकते हैं। तो ये तो Check Accessibility को समझने के लिए हमने यहाँ पे एरर को सही किया। अगर हम चाहते हैं कि जैसे हमने यहाँ पे फॉर्मेटिंग की हुई है वैसे ही रहे, तो हम यहाँ पे अंडू करेंगे। कीबोर्ड की shortcut keys control Z press किया, ये देखो यहाँ पे सही हो गया। इसके बाद फिर कंट्रोल जेड प्रेस किया, इसके बाद ये आ गया। इसके बाद ये अनमर्ज किया हुआ सेल यहाँ पे मर्ज करेंगे। ये देखो यहाँ पे कंट्रोल जेड फिर प्रेस किया तो ये सेल यहाँ पे मर्ज होके आ जाएगा। इसके बाद अगला जो है हमारे पास वो है Smart Lookup. तो Smart Lookup में हम डेफिनेशन, इमेजेस या किसी भी वर्ड के बारे में डिटेल में जान सकते हैं। जैसे सपोज करो हमने इसके बारे में, कीबोर्ड के बारे में डिटेल में जानना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद Smart Lookup यहाँ पे क्लिक करेंगे। Smart Lookup पे क्लिक करने के बाद ये देखो कीबोर्ड यहाँ पे सर्च होके नीचे आ जाएगा। तो ये कीबोर्ड के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम Smart Lookup में जिस भी वर्ड को यहाँ पे सर्च करेंगे उसकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद ये देखो सारी डिटेल यहाँ पे दी गई है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो कीबोर्ड है या ये जो कीबोर्ड है यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे, तो हम इस कीबोर्ड को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे ये कॉपी, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ से इसको कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसको पेस्ट करना है, राइट क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे इसको पेस्ट कर दी। पेस्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे कीबोर्ड आ जाएगा। तो अगर हम कुछ भी यहाँ पे इंसर्ट करना चाहते हैं तो जो वर्ड हमने यहाँ पे सर्च किया हुआ उसको यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। इसको फिर अंडू करते हैं। इसके बाद अगर हम कोई यहाँ पे डेफिनेशन इंसर्ट करना चाहते हैं, जैसे हमने मैनी यूज़र्स यहाँ पे इंसर्ट करना है, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करना है, राइट क्लिक किया और इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया।
तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो जो Smart Lookup होता है इसका काम यही है, अगर हम किसी वर्ड के बारे में यहाँ पे डिटेल में जानना चाहते हैं तो Smart Lookup के ज़रिए हम यहाँ पे उसके बारे में डिटेल में जान सकते हैं। इसको यहाँ पे बंद करते हैं, यहाँ पे ये डिलीट किया, ये देखो डिलीट हो गया। इसके बाद आगे जो है यहाँ पे translate है, तो translate को ये शीट बी यहाँ पे क्लिक किया, ये सेकंड शीट बी पे क्लिक करने के बाद ये सेकंड शीट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है इंग्लिश। तो इंग्लिश का मतलब ये है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्यूटर साइंस, यहाँ पे कंप्यूटर साइंस इंग्लिश में लिखा हुआ है। अगर हम चाहते हैं कि कंप्यूटर साइंस ये हिंदी में यहाँ पे लिखा हुआ आ जाए तो इसको हम चेंज कर सकते हैं लैंग्वेज में, हिंदी लैंग्वेज में। यहाँ पे ये हिंदी में लिखा हुआ है, अगर हम इंग्लिश में चेंज करना चाहें इसको तो इंग्लिश में चेंज कर सकते हैं। टेबल इंग्लिश में लिखा हुआ है, इसको गुजराती में चेंज करना चाहें तो गुजराती में चेंज कर सकते हैं। ये चेयर इंग्लिश में लिखी हुई है, अगर हम ये चाहते हैं कि इसको पंजाबी में लिखें तो पंजाबी में ये लिखी हुई यहाँ पे आ जाएगी। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे translate पे जाएंगे। Translate पे जाने के बाद यहाँ पे ये ट्रांसलेटर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंप्यूटर साइंस यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये जो कंप्यूटर साइंस है ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ये इंग्लिश आ गया। इसको हमने हिंदी में यहाँ पे चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, टू यहाँ पे दिया हुआ है पंजाबी, तो यहाँ पे हम हिंदी लाएंगे। ये देखो हिंदी यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, पे ये हिंदी आ गया, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये हिंदी यहाँ पे आ जाएगा। इसको हम यहाँ पे ऊपर ले जाएंगे, ये देखो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, इसको यहाँ पे डिलीट किया, डिलीट करने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे कंप्यूटर साइंस पे क्लिक किया, ये देखो कंप्यूटर साइंस यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो क्लिक किया, तो क्लिक करने के बाद ये देखो कंप्यूटर साइंस यहाँ पे आ जाएगा। ये हिंदी में कंप्यूटर साइंस आ गया। अगर हम इसको कॉपी करके यहाँ पे लाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे। ये देखो कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया, ये देखो पेस्ट किया, ये कंप्यूटर साइंस यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से हम कंप्यूटर साइंस इंग्लिश में लिखा हुआ है उसको हम चेंज कर सकते हैं हिंदी में। ये देखो हिंदी में लिखा हुआ यहाँ पे आ गया। इसके बाद आगे जो है वो हिंदी में लिखा हुआ है, इसको हम इंग्लिश में चेंज करेंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले ये डिलीट किया, इसको डिलीट करने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो हिंदी में लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक किया। हिंदी में क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया। आने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको ऊपर ले जाएंगे। ये देखो ऊपर ले गए, यहाँ पे हिंदी आ गया, हिंदी में ये नाम लिखा हुआ आ गया। तो ये देखो इंग्लिश में लिखा हुआ है यहाँ पे आ गया। आने के बाद हम इसको कॉपी करेंगे, ये देखो इसको कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पे हमने इसको पेस्ट करना है। यहाँ पे क्लिक किया। कीबोर्ड से जब हमने कंट्रोल बी प्रेस किया तो यहाँ पे ये पेस्ट होके आ जाए। तो ये देखो यहाँ पे ये हिंदी में दिया गया था, इसके बाद ये इंग्लिश में यहाँ पे चेंज हो गया। तो इस तरह से हम हिंदी लैंग्वेज को इंग्लिश में चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे टेबल लिखा हुआ है, ये इंग्लिश में है, इसको हमने गुजराती में चेंज करना है। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया, टेबल पे क्लिक करने के बाद ये देखो टेबल यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। इसको हम ऊपर ले जाएंगे। ये देखो हिंदी है यहाँ पे, तो यहाँ पे इंग्लिश लाएंगे तो ये एरो हम प्रेस करेंगे। ये देखो इंग्लिश ऊपर आ गया ये। इसके बाद यहाँ पे हम लैंग्वेज चेंज करेंगे। ये देखो यहाँ पे गए, गुजराती लैंग्वेज निकालेंगे। ये देखो ये आ गई, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर एरो पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे फिर क्लिक किया, यहाँ पे गुजराती आ जाएगा। इसके बाद फिर नीचे क्लिक किया, फिर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो ये इंग्लिश में हो गया। इसके बाद फिर हमने यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे गुजराती में लिखा हुआ आ गया। ये देखो इसको कॉपी करेंगे, ये कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखो पेस्ट किया, पेस्ट करने के बाद ये यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो ये गुजराती में लिखा हुआ यहाँ पे आ गया। इसके बाद आगे है चेयर, इसको पंजाबी में यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे चेयर पे क्लिक किया, यहाँ पे चेयर पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे चेयर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम पंजाबी करेंगे। ये देखो पंजाबी नीचे लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे पंजाबी लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, पंजाबी यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, हम इसको ऊपर ले जाएंगे। ये देखो ऊपर ले गए, ये यहाँ पे आ गया। आने के बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे चेयर के ऊपर। ये देखो चेयर के ऊपर क्लिक किया, ये इंग्लिश में यहाँ पे आ गया। आने के बाद हम क्या करेंगे, फिर पंजाबी को यहाँ पे नीचे ले आएंगे। ये एरो पे क्लिक किया, एरो पे क्लिक करने के बाद ये देखो पंजाबी नीचे आ गया और ये जो है पंजाबी में लिखा हुआ यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद इसको कॉपी करेंगे, ये कॉपी किया, कॉपी करने के बाद इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये चेयर जो है ये इंग्लिश का वर्ड है और ये पंजाबी में यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। ये देखो ये पंजाबी में लिखा हुआ आ गया। तो इस तरह से हम किसी भी सिलेक्टेड टेक्स्ट को किसी भी लैंग्वेज में चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने check accessibility, smart lookup और translate के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।